देखिए दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर का main gate जो स्टील का होता है उसको किस प्रकार से आप बिल्कुल फिक्स कर सकते हैं और किस प्रकार से आप अपने चैनल के द्वारा अपने steel gate को आप बिल्कुल प्रॉपर वे में फिट कर सकते हो, जिससे आपको किसी प्रकार की भविष्य में आने वाली कोई भी समस्याएं उत्पन्न ना हो। तो ये देख पा रहे हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये हमने यहाँ पर steel gate लगा दिया है और बिल्कुल हमने इसको चैनल के द्वारा इसको फिक्स किया है। किस प्रकार से हमने इसको वेल्ड किया और इसके नीचे साथ साथ हमने किस किस चीज़ों का इस्तेमाल किया, वो सारी की सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं इस गेट की डिज़ाइन। आप देख पा रहे हैं गेट की डिज़ाइन काफ़ी Fantastic Design है और काफ़ी लुकिंग में भी अट्रैक्टिव नज़र आ रही है और आप भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। बहुत ही ये मान लीजिए प्रचलन में हमारी ये डिज़ाइन अभी है और इसके लिए हमने सबसे पहले हमारे दोनों साइड में ये हमारा एक पिलर हमने यहाँ पर चैनल फिक्स किया है। चैनल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए चैनल हमने यहाँ पर दीवार में लगा दिया है और चैनल में हमने फिर गेट को सपोर्ट किया है और फिक्स किया है। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये गेट लगाने का हम इसको ओपन करके आपको चेक कराते हैं। और ये हमारा आठ फीट का गेट है और ये देखिए यहाँ पर हमने चैनल को फिक्स किया है, आपको दिखा देते हैं। ये देखिए चैनल हमने बिल्कुल से बनाई है जो कि हमारे यहाँ से फिक्स की गई है। ये देखिए दीवार के अंदर, और सेकंड सिरा हमारा यहाँ पर दीवार के अंदर फिक्स कर दिया गया है। ये हमारे स्टील रोड के द्वारा, और नीचे सपोर्ट के लिए हमने इसको बॉटम के अंदर बिल्कुल फिक्स कर दिया है ताकि ये कहीं पर भी इसके ऊपर लोड ना आए और गेट हमारा प्रॉपर वे में कई सालों तक, यानी कि कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि कई आने वाले सालों तक, 20-25 सालों तक हमारे गेट के अंदर किसी प्रकार की कोई भी परेशानी ना आए। अब बात करते हैं, काफ़ी सारे लोग जानना चाहते हैं कि गेट को फिक्स कैसे करते हैं। गेट को फिक्स करने के लिए देखिए हमारे पास ये एंगल्स के हमारे ये एक इसको बोल्ट बोला जाता है, ये हार्डवेयर की दुकान पर आपको मिल जाएंगे, तीस से चालीस रुपए के ये मिलते हैं। ये इसके द्वारा आपको ये टॉप में वेल्डिंग के द्वारा आपको फिक्स करना होगा और ये इस प्रकार से आप इसको वेल्ड कर सकते हैं। ये देख पा रहे हैं आप, दोनों साइड में हमारे ये वेल्डिंग किया गया है। और बॉटम की अगर हम बात करें तो काफ़ी सारे लोग जानने चाहते हैं कि बॉटम में क्या लगाया जाता है। देखिए हम सबसे पहले आपको दिखा देते हैं, ये हमारा बेस है और बेस से हमारी कम से कम पाँच अंगल की हमारी ये हमारी हाइट रखी गई है और यहाँ पर ये चेरी फिक्स की गई है। आप देख पा रहे हैं ये चेरी है और इसको सपोर्ट दिया गया ताकि ये गेट हमारा प्रॉपर वे में राउंड घूम सके और इसकी मूवमेंट हमारी प्रॉपर वे में हो सके। ये देख पा रहे हैं। और यहाँ पर अब हमारा इसको बिल्कुल कंक्रीट वगैरह से, सीमेंट और बजरी से यहाँ तक हमारा फिक्स कर दिया जाएगा, जिससे हमारा मूवमेंट बहुत ही आसानी से रहेगा और काफ़ी सारे लंबे समय तक हमारे कई सालों तक हमारे इसके अंदर किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है।
अब हम बात करते हैं दूसरे अपोजिट साइड की। तो अपोजिट साइड के अंदर भी हमारा यही सिस्टम है। ऊपर हमारा यहाँ पे बेल्ट किया गया है। देखिए वेल्डिंग से हमारा यहाँ पर इसको फिक्स कर दिया गया है और हम अंदर की साइड से भी आपको दिखा देते हैं। ये बिल्कुल दोनों साइड में हमारा हम इसको ओपन कर सकते हैं और टॉप में ये देखिए हमारे यहाँ पर बेल्ट कर दिया गया है और ये यहाँ पर बोल्ट से हमें इसको फिक्स कर देते हैं। फिर हम नीचे आते हैं बॉटम सेक्शन में। बॉटम सेक्शन में ये देखिए, ये चेरी हमने यहाँ पर लगाई है ताकि ये इसके अंदर मूवमेंट हमारा होता चला जाए। ये देखिए, और इस चेरी का हम बात करें कि अमाउंट कितने का आता है तो ये मुश्किल से 30 या 40 रुपए की है। और यहाँ पर हमारा एक स्क्रू लगाया जाता है, बोल्ट लगाया जाता है। ये देखिए, ये स्क्रू लगाया जाता है, इसके ऊपर हमारा ये होल प्लास्टिक जाता है और बिल्कुल ये बहुत ही स्मूथली फ्रेंकली हमारा मूवमेंट करता रहता है। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार से आप भी अपना स्टील का गेट अपना लगा सकते हैं और बिल्कुल आप भी इस चेरी का इस्तेमाल कर कर आप भी लंबे समय तक, कई सालों तक अपने गेट को फ्रैंकली इस्तेमाल कर सकते हैं और बिना किसी प्रकार की आपको समस्याएं उत्पन्न हुए आप अपने गेट को लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए हमारा गेट आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल चार फीट का एक हमारा ये पोर्शन है और दोनों बोथ को अगर हम कंबाइन करें तो आठ फीट का हमारा बनता है। हम आपको चेक पूरा चेक कराते हैं बिल्कुल पैक करके। ये देखिए बिल्कुल से हमारा ये अंदर की साइड से डायरेक्शन है और बहुत ही अच्छा लुकिंग है और बिल्कुल लेटेस्ट डिज़ाइन है। और ये देखिए चैनल के ऊपर हमने इसको फिक्स किया है। तो दोस्तों, अगर आपको और भी डिज़ाइन के बारे में जानना है या इसके बारे में और भी किसी प्रकार की जानकारी आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, हम आपकी बिल्कुल मदद करेंगे और आपको लेटेस्ट से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की हम आपको वीडियोस अपलोड करते रहेंगे ताकि आप भी उससे जानकारी हासिल कर सकें और आप भी बिल्कुल बेस्ट से बेस्ट जानकारी हासिल कर कर अपने घर के अंदर इसको इस्तेमाल कर कर आप भी अपने गेट को लंबे समय तक और बिल्कुल मजबूती से फिक्स कराकर आप उसको इस्तेमाल कर सकें। जी हाँ दोस्तों, यही कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर ली जाए। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।